हमारे बहुत प्यारे दान बहाद्दूर सहाब को आपके बीच में दान बहाद्दूर सींग बहुत इस्तक्बाल करें आप एक बर बहुत शुक्रिया धन्यवाद मंच का इज़ाद चाहूंगा जी वही और मैं यही बनारस काही हूँ और मूलता आजम गडगा हूँ और बिय अब यह पुर्वांचल वाले समझ सकते हैं कि जब आप एडिमिशन लेते हैं तो जब दुर्गापूर की लड़की आए तो कितना दर्द होता है लाख जतन कोरों पटती नहीं और उस समें था कि मूल चुर रखते थे छिलवा लिए तो यार दोस्त मझा ले तो दो लाइन अपने बारें बताता हूं उस समें लिखा था आप सुना रहा हूं कि भले तुमको लगता है खारे बहुत है भले तुमको लगता है खारे बहुत है गले लगके देखो प्यारे बहुत है वाह बहुत अच्छे अरे फिर पढ़िये वही यह यह दर्द है हम सब का दर्द है तो फिर उसुनाता हूँ, भले तुमको लगता है, खारे बहुत है, गले लखे देखो, प्यारे बहुत है, और हमारे जुनु के कसीदे पढ़ोगे, हमारे जुनु के कसीदे पढ़ोगे, सलीके से खुद को समारे बहुत है, हमारे जुनु के कसीदे पढ़ोगे, सलीके से खामोश है हम, सुनियेगा, अपने लोगों के बीच में हूँ, तो बहिचक अपनी बात रखता हूँ, है तेहजीब अपनी, जो खामोश है हम, तेवर में हमारे शरारे बहुत हैं, अरे भाई वा, ये मेरी बात नहीं, ये सारे अपने यार दोस्तों की बात थी, सारे आश्कों की बात थी, अब महीना चुकि फरवरी का है, और हम बड़े सचे लोग हैं, तो एक बात रखता हूँ, और तुम आप लोगों को तक पहुचे, तो हर लाइन पर ताली चाहूँगा जरूर, ठीक है, सुनियेगा, खिताब सारे निसार तुम पर, सुरी, हुआ नहीं आशिको में मुझ सा, सदी से पूछो जो पूछना है, aur खिताब सारे निसार तुम पर, किसी से पूछो जो पूछना है, किसी से पूछो जो पूछो जो पूछो जो पूछना है और रिवाज सारे रटे हुए है बनारसी है नो तो एक एठन भी होता है गुरु हमके मत सिखावा हमके सब पता है कि रिवाज सारे रटे हुए है और पता मुझे है हवन के माने अहाँ, अहाँ, रिवाज, सारे रटे हुए है, पता मुझे है हवन के माने, इबादतों में कमी न रखते, उसी से पूछो जो पूछना है, अरे वाँ, अरे वाँ, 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 अब अगली लाइन आप लोगों की है, उसको सुनियेगा और सब की कि तुम्ही बसे मेरी धड़कनों में, ऐलान कर दे कहां बताना, तुम्ही बसे मेरी धड़कनों में, ऐलान कर दे कहां बताना, अरे उचक उचक के तुम्ही को देखा, सखी से पूछो जो पूछना है, वाँ, वाँ, गवाही तो तुम्हारी सहली देगी ने, तो उचक तुम्ही को देखा, सखी से पूछो, जो पूछना है, और महक उठे है कमल जो निले, छुपा न पाए किसी से हम तो, इश्क और मुष्क छुपाए नहीं छुपता, कहीं के निशानिया रह जाती है, क्या बात, क्या बात, निशानिया रह जाती है, तोसी पर है, कि महक उठे ह कमल जो निले छुपा न पाए किसी से हम तो जुकी हैं पलकें शरम से उनकी मुझी से पूछो जो पूछना है और किताब में तो नहीं मिलेगा अच्छा कि किताब में तो नहीं मिलेगा जिया है जैसा ये इश्क हमने एहाँ, किताब में तो नहीं मिलेगा, जिया है जैसा ये इश्क हमने, गुरूर नादान का तुम हो, किसी से पूछो जो पूछना है, और आप लो बहुत अच्छा सुन रहे हैं, अब अगरा सुनाना चाहूंगा, अब बनारस था तो सपना जी की बाहर था तो बहुत बात हो नहीं थिए तो कुछ दोस्तों नहीं कहा कि कुछ सपना जी के लिए जरूर सुनाई एगा अरे बाई क्या वाट है वह जदूरी चली गए हाँ सब्सक्राइब अन्दाजा हो गया था कि आप उनके लिए सुनाने वाले आप उनके आने पर इस उनाएंगे तीक है उन्हें अन् यह शरारा जरूर करेंगे जी, बहुत अच्छे मैं अग्ला सुना रहा हूँ क्या हुआ सुनिये गाँ अब थोड़ा-सा हल्का-बुल्का वलंटाइन का महिना है, तो सभी लोग तो सफल होंगे नहीं सभी लोग तो सफल होंगे नहीं बहुत अच्छे कुछ लाएने उनके लिए भी कि कैसे तसल्ली दे सुनिएगा मुष्टिल उसका दिल साधागर निकला है नहाज करयार बहुत करशिली थी, फला-फला भावनात्मक नहीं थी, बाववनाशुणी पैसे पेबस ए था तो उसका दिल साधागर निकला मुश्किल से में बाहर निकला इसका दिल सौधागर निकला मुश्किल से में बाहर निकला इससे उससे सबसे ठाडर इससे उससे सबसे ठाडर उसका सबसे चक्कर निकला अरे भाप रहे शुक्रिया इससे उससे सबसे ठाडर उसका सबसे चक्र निकला और जूठे वादे पे ठहरा हूँ जूठे वादे पर ठहरा हूँ ये सावन भी बंजर निकला ये बेवफाई की इंतहा थी इंतहा थी उन्हें पूरा गुमाती रही मतलब सेंटरल ओफिस में ना के फीस भी जमा करो तो डीन ओफिस में जाओ और उसके वाद बहुत अच्छे भई वाँ एक बार एक बार बिना कंजूसी के एक बार तालीब जा दे हैं बहुत अच्छा बहुत अच्छे जाद जादा है तो अतला की मतलब से रखता था रिष्टा मतलब से रखता था रिष्टा मैं सबसे कम्तर निकला और खुद को हारा जिसकी खातिर खुद को हारा जिसकी खातिर वो अंदर से पत्थर निकला क्या बात और अगले शेर में बहुत दर्द है सुनिएगा हीरे सी इज़त जिसको दी हीरे सी इज़त जिसको दी वो मैला सा कंकर निकला बहुत अच्छे भई हडा उसको हीरे सी इज़त जिसको दी वो मैला सा कंकर निकला अब जो कोई मिल जाता है तो उसके लिए क्या कहना है कि जिसके हिस्से में तुम आए जिसके हिस्से में तुम आए वो सबसे ताकटवर निकला क्या बात है क्या बात है क्या बात है क्या बयान सच्चाई है इसके हिस्से में तुमा है वो सबसे ताकटवर निकला उसका दिल सौधागर निकला क्या बात है मुश्किल से मैं बाहर निकला अब बनाराज को दोस्तों के फर्माइश्ते और सपना जी मंग पे नहीं है, फिर मैं सुना देता हूँ जब तक आप पढ़ रहे हैं, सपना जी को इधर आने के लिए मना किया हुआ है वो है किया ना, भाई भी साथ आया है तो थोड़ा सा, दिक्ट है बस वही सुना रहा हूँ, सुनिएगा, अपने लोगों के बीस में हूँ बेजिशक चीज़ें सुनाता हूँ बहुत अच्छे, बहुत अच्छे ये चान कुछ ज्यादा ही चमक रहा ये चान कुछ ज्यादा ही चमक रहा इन सर्दियों मेरे शहर आये हो क्या यह चांद कुछ ज्यादा ही चमक रहा, इन सर्धियों मेरे शहर आय हो क्या, और बिखरी है खुश्बू जानी पहचानी सी, क्या बिखरी है, खुश्बू जानी पहचानी सी, मेरा दिया हुआ इतर लगाय हो क्या, वाह, बहुत अच्छे भई, विखरी है खुश्बू जानी पहचानी सी, मेरा दिया हुआ इत्र लगाय हो क्या, और अचानक ही चर्चे में आगया हूं मैं, तो है कि कोई लड़की अकर होस्टल पूच दे किसी का भी नाम, तो यार दोस्ट पुझे रहे हैं, गुरु बड़ी सुंदरली की पुछत रह ल तो अचानक ही चर्चे में आगया हूं मैं, मेरा पता पूचते हुए श्रमाय हो क्या, और अगली लाइन है की, बिजलिया गिरी हैं शेहर में नादान, नगाब को चहरे से सरकाई हो क्या, क्या बाद है और बहुत अच्छा सुन रहे हैं, और दोचार से रोर सुनाता हूं, ना बादल को जुकाना था ना सागर ही सुखाना था भाई आजकों की बात को रूँगा बस सचाई रखनी थी प्यार में चांद तारे नहीं लाने थे तो ना बादल को जुकाना था ना सागर ही सुखाना था मुहबत मुझसे करते हो जमाने को बताना था मुहबत, मुझसे करते हो जमाने को बताना था और कई राते गुजारी हैं अकेली और तनहा ही कई राते गुजारी हैं अकेली और तनहा ही मिले हो बाद मुद्दत के तो पीना और पिलाना था क्या वात, क्या वात और अगला शेर है कि सफर जारी रहे अपना मनाता ये रहा हर पल ये हॉस्टल वाले लड़के समझते होंगे जब घर आर्ट से आ रहे है तो रास्ते में कोई खूबसूरत चेहरा मिल जाए तो क्या होता है सारे देवता पूझ लिये जाते हैं भगवान ये आखरी स्टेशन तक पहुंचे तो सफर जारी रहे अपना मनाता ये रहा हर पल मुसाफिर खूबसूरत था समय ज्यादा विताना था खूबसूरत था समय ज्यादा विताना था और अगला है कि सुनो तुम भी तो गुजरे हो गुलामी की जहालत से सुनो तुम भी तो गुजरे हो गुलामी की जहालत से बिना सोचे कफस से इन परिंदों को उड़ाना था अरे भई वाह क्या बात वाह अब एक बहुत प्यार मुहबबत की बाते हो गई अब एक गंभी रसना सुनाता हूँ अपना स्थाल लूँगा क्योंकि ब्यच्चू में बैठा हूँ और आगे से लेगे पीछे तक सारे पढ़े जो बहुत ही जागरिब दिमाग के लोग हैं और अगर इनके बीच में ये बात नहीं कहा तो फिर बैर्थे मेरा लिखना पढ़े खामोशी के साथ सुनियेगा और उसके बाद अगर रसना पसंद आए तो मुझे इस कविता को सम्मान दे दीजेगा अपने तालियों से आए दिन जो समाज में बलातकार की घट्टाय होती है उसी पर लिखा है और थोड़ा गंभीर विशा है तो मैं मन लगाएंग इस क्या है उसी पर सुनाता हूं कि वो माफी मांग तो रही थी वो माफी मांग तो रही तुस गल्ती के लिए जो उसके हिस्से की थी ही नहीं पिर भी ना सुना उसके नमिसरार को पिर भी ना सुना उसके नमिसरार को जो खुद में सिम्टे हुए मांग रही थी तुम से ख पर दधन पर से तुमसे खुद आहे...? पिर भी, ना खु न अउसके नमिंसदार को जो खुद में सिंटे हुए… मांग रही थी तुमसे खुद का सवभिमान कभी अपनी हठेलियो से अपने सीने को छुपाते हुए और कभी अपने घुटने में अपने पूरे बदन को धसाते हुए कभी अपनी हथेलियों से अपने सीने को छुपाते हुए कभी अपने घुटने में अपने पूरे बदन को धसाते हुए अपने असमत की इस्तदा करती फिर भी तुम्हारी फाजिर नजरों में उतराए लहू को ना दिखा उसका मासूम ता चहरा फिर भी तुम्हारी फाजिर नजरों में उतराए लहू को ना दिखा उसका मासूम ता चहरा बिल्कुल वैसा ही जैसा खिला है तुम्हारे घर में भी खिल खिलाता चहरा बिल्कुल वैसा ही बिल्कुल वैसा ही जैसा खिला है तुम्हारे घर में भी खिल खिलाता चेहरा फिर क्यों चीर दिया उसके जिस्म को क्यों बना दिया उस मासूम को अखपारों की सुर्खियां और चौराहों की चटपटी खबर सिर्फ इसलिए कि वो भी खुल के हसना चाहती थी सिर्फ इसलिए कि वो भी खुल के हसना चाहती थी और रंग भी रंग एक कपड़े पहन तितली सा उड़ना चाहती थी और हमारी काली दुनिया में कुछ रंग अपने मन का भरना चाहती थी वो माफी मांग तो रही थी उस गलती के लिए जो उसके हिस्से की थी ही नहीं धन्यवाद